हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? चलिए, सबका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में। मैं हूं Vivek Rana, your chemistry mentor, आपका गुरु, आपका दोस्त। और आज के सेशन में मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करूंगा, है colligative properties 2। Solutions chapter को हम डिस्कस कर रहे हैं। Solutions चैप्टर के बिल्कुल एंड में आ गए हैं। आज हम दो इंपॉर्टेंट colligative property आपके साथ डिस्कस करेंगे, depression in freezing point and osmotic pressure. आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि जिन लोगों ने पुराने सेशन नहीं देखे हैं वो सिक्वेंशली सारे जो सेशन है solutions चैप्टर के उनको फॉलो करें। मैंने आपको बहुत अच्छे क्वेश्चंस कराए हैं, सारे टॉपिक को मैंने बहुत डिटेल में बहुत प्यार से कवर किया है। सो सब लोग जल्दी से आ जाइए, सबका बहुत बहुत स्वागत है। Very good evening to all of you. So कौन कौन हमें ज्वाइन कर चुका है, चलिए देखते हैं। कुछ बच्चे यहाँ पे आ चुके हैं। हाँ, कोमल, संजना, रितु, एक्सप्रेसिव, प्रेम विश्वास, अतुल, ऐश्वर्या, काफी सारे बच्चे आ गए हैं, है ना। अच्छा लग रहा है आप सबको देख के। जितनी आपकी रेगुलरिटी बनी रहेगी क्लासेस के अंदर वो है ना, उतना ही आपको मजा आएगा, उतना ही आप अच्छे से चीजों को समझ पाएंगे। अतुल कह रहे हैं सर स्टार्ट करने से पहले एक शायरी हो जाए। यार अतुल, मैं बस एक ही शायरी मुझे आती है, केमिस्ट्री को लेके बात करते हैं, मैं वो भी आपके उस पर कह देते हैं। मैं हमेशा बताता हूँ, सिर्फ बच्चों से कहता हूँ कि भाई केमिस्ट्री जो है वो कॉन्सेप्ट का दरिया है। तो मैं बच्चों से कहता रहता हूँ कि ये केमिस्ट्री नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए कॉन्सेप्ट का दरिया है और डूब के जाना है। सो यहां पे जो डूब जाएगा कॉन्सेप्ट के अंदर वही पार पाएगा, वही नीट क्रैक कर पाएगा, मेडिकल कॉलेज के दरवाजे उसी के लिए खुलेंगे। सो आगे से ऐसी कोई रिक्वेस्ट मत करना जहां पे हम आपकी रिक्वेस्ट पूरी ना कर पाए, ठीक है। Good evening, good evening, good evening, good evening to everyone. हाँ, कॉन्सेप्ट सर, कॉन्सेप्ट की बात करेंगे। हाँ, अच्छा लगा। ओके, करमचंद यादव कह रहे sir water freezes very fastly than Coke. Coke मतलब मेरे पास में वहां पे मैंने अच्छा एक मैंने आपसे पूछा था कि वाटर और कोक के अंदर, कोक का मतलब ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक है ना, मैंने एक ब्रांड का नाम ले लिया था कोक, कि कोल्ड ड्रिंक। तो कोक और वाटर में से कौन ज्यादा फास्ट फ्रीज करेगा, किसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा, तो इन सारे पॉइंट्स को लेकर बात करेंगे। बहुत बढ़िया करमचंद यादव, बहुत अच्छा जवाब दिया है, शाबाश, मेरी तरफ से शाबाश, ये थम्सअप है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले बस वही छोटी बात है कि अगर कोई स्टूडेंट पहली बार हमें देख रहा है, हमारे सेशन को है ना ज्वाइन कर रहा है, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले चैनल को। सारी 12th के बोर्ड की जिम्मेवारी, नीट की जिम्मेवारी हमारे कंधों पे है। बस आपको क्या करना है, हार्ड वर्क करना है। डेली आपके 6 आवर्स की स्टडी होनी चाहिए, सेल्फ स्टडी, 2 घंटे की केमिस्ट्री की सेल्फ स्टडी आपको करनी है। आपको डॉक्टर बनने से क्या, टॉप 100 रैंक पे आने से कोई नहीं रोक सकता। इसके बाद में अगर हम बात कर रहे हैं कि भाई पीडीएफ, बच्चों को पीडीएफ की बात चाहिए, पीडीएफ के लिए तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, आकाश बाईजूस नीट, और वहां पे ना आपके साथ में हम लगातार इंटरेक्ट कर रहे हैं, आपसे क्विजेस, क्वेश्चंस ज्वाइन मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे मैं आपके साथ में बहुत सारी एक्टिविटी करता रहता हूं।
अब जरा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पे आ जाए, टाइम वेस्ट करने नहीं आए, पढ़ने आए, बहुत मेहनत से एक एक मिनट इंपॉर्टेंट है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करेंगे, depression in freezing point. So अब डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट को आगे बढ़ाने से पहले हर एक स्टूडेंट एक बार लाइक के बटन को हिट कर दे, है ना। एक बार जल्दी से अपनी प्रेजेंस को यहां शो करिए, मुझे बता के कि आपको कितना समझ में आ रहा है, कितना आप मुझसे प्यार करते हैं और कितना आपको मैं समझा पाता हूं। तो बस एक लाइक से मुझे बता दीजिएगा। So depression freezing point. So सबसे पहले फ्रीजिंग पॉइंट की बात करते हैं यार। फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है? बहुत सिंपल सा बात है। एक ऐसा टेम्परेचर जहां पे वेपर प्रेशर ऑफ सॉलिड और vapour pressure of liquid same हो जाए। टेम्परेचर एट which, हर कोई पेन पेपर लेके बैठे जल्दी से, है ना। Temperature at which the vapour pressure of a solid becomes equal to vapour pressure of liquid at 1 atm is called normal freezing point. Vapour pressure of solid, आप कह सकते हैं सॉलिड का मतलब लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट या सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट सेम होगा। ओके, सो इस डेफिनेशन पे अक्सर आपको 1 मार्क क्वेश्चन देखने को मिलेगा जब आप बोर्ड का एग्जाम दे रहे होंगे। गुड इवनिंग श्रुति, हाँ होप मैं बहुत अच्छा हूं और उम्मीद करता हूं आप भी बहुत अच्छे होंगे। डॉक्टर संजय MBBS 2024, okay हाँ कर दिया है। रितु, चलिए मोहम्मद अखलाक भी आ गए हैं। सो काफी सारे बच्चे आ गए हैं, शेयर जरूर करो भाई, सबको ला लो, सारे दोस्तों को बुला लो। और ये आज हम दो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के बारे में बात करें। पहले हम बात करें depression freezing point. So student, अगर हम डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट की बात करते हैं, सो मैंने अभी पहले मैं आपको बताता हूं relative lowering of vapour pressure में क्या पढ़ा था, क्विक रिवीजन कराऊंगा कि अगर हम किसी वॉलेटाइल लिक्विड के अंदर नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट को ऐड कर रहे हैं, ऊपर से हमने क्या करा, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट को ऐड किया, सो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर से कम हो जाता है और यहां से हमारे पास में आया relative lowering of vapour pressure. इसके बाद में हमने बात करी थी Elevation in boiling point की। सर जब वेपर प्रेशर कम होगा सो उस वेपर प्रेशर को एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर करने के लिए हमें ज्यादा हीट देनी पड़ेगी, टेम्परेचर में बढ़ाना पड़ेगा। So boiling point of solution is more than boiling point of solvent. अगर फ्रीजिंग पॉइंट की बात करते हैं तो यहीं से हमारे पास शुरुआत होगी कि when a non volatile solute is dissolved in a solvent, तो कौन सी बात करनी है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट की बात करनी है। ओके, ऐसा सॉल्यूट जो सॉल्वेंट के साथ में वेपोराइज ना हो। The vapour pressure of the solvent, solvent का जो वेपर प्रेशर है वो क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। ओके, सो ये मैं आपसे पहले बता चुका हूं। Genius with Aditya, good evening, और Bardawal good evening, good evening. चलिए बच्चे कुछ लेट ज्वाइन कर रहे हैं, कोई बात नहीं। सो ये पॉइंट हमें समझ में आ गया है ना, ये पॉइंट समझ में आ गया। अब इसके बाद समझिए कि vapour pressure of solid and liquid solvent will become equal at lower temperature. So पहले क्या होगा, जब वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, सो जो ऐसा टेम्परेचर जब सॉलिड का वेपर प्रेशर मतलब कि सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज करेगा, सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर डिक्रीज करेगा। So vapour pressure of solid and liquid solvent will become lower at lower temperature. इसकी वजह से जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है, क्या, freezing point of solution is lesser than freezing point of solvent. चलो मैं इसको ग्राफ से समझाऊं तो और मजा आएगा आपको, है ना। ग्राफ से समझाते हैं, ग्राफ से और मजा आने वाला है। जैसे हमारे पास में इस ग्राफ की बात करते हैं, इस पे हम लेते हैं यहां पे टेम्परेचर, यहां पे हम बात करते हैं टेम्परेचर की, नहीं यहां पे हम बात करेंगे वेपर प्रेशर की, यहां पे हम बात करते हैं वेपर प्रेशर, यहां पे हम बात करेंगे एक्स एक्सिस पे आ जाएगा टेम्परेचर। अब हमने कहा बच्चों हमारे पास में यहां पे सबसे पहले हमने क्या लिया, सॉल्वेंट। सबसे पहले हमने क्या लिया, सॉल्वेंट लिया। चलो सॉल्वेंट ले लेते हैं। अब हमारे पास में यहां पे है सॉल्वेंट वाटर। अब हम कह रहे हैं कि सर यहां पे मेरे पास में सॉल्वेंट है और जैसे जैसे मैं टेम्परेचर को कम करूंगा वेपर प्रेशर कम होता चला जाएगा। देखो टेम्परेचर कम हो रहा है, वेपर प्रेशर, टेम्परेचर कम हो रहा है, है ना, इधर की तरफ जा रहे हैं, टेम्परेचर की तरफ जा रहे हैं, तो वेपर प्रेशर क्या हो रहा है हमारा, कम हो रहा है। और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे एकदम से वेपर प्रेशर में चेंज आएगा। और इससे पहले हमारे पास क्या था, लिक्विड है, और यहां पे हमारे पास में हुआ सॉलिड। एंड the temperature, एक ऐसा टेम्परेचर जहां पे सॉलिड और लिक्विड का वेपर प्रेशर सेम है, इस पर्टिकुलर टेम्परेचर को हमने बोल दिया T naught F। सो यहां पे हमारे पास में आएगा T naught F is equal to freezing point of solvent, freezing point of solvent. अब सेकंड पॉइंट पे आप मुझे बताएंगे, सेकंड पॉइंट को लेके मेरे बच्चे मुझे बताएंगे कि क्या होगा, ठीक है। आप लोग समझाइएगा मुझे कि अगर हम यहां पे लेते हैं सॉल्यूट, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड किया जाए तो वेपर प्रेशर क्या करता है, डिक्रीज करता है, इंक्रीज करता है। जल्दी से कमेंट किए, सबसे पहले देखता हूं कमेंट कौन करेगा। After addition of non volatile solute vapour pressure decrease और इंक्रीज, सबसे पहले कौन कमेंट करेगा? यस, सुष्मिता चौधरी बताइएगा। हाँ, अर्पिता गुप्ता ने कहा है डिक्रीज, डी में समझ गया डिक्रीज, सब डिक्रीज कह रहे हैं, है ना। हिमांशु, रितु, अतुल, ऐश्वर्या या ऐश्वर्या, जिया, कोमल, सचिन, अग्निकेत, बिल्कुल डिक्रीज करेगा। सो वेपर प्रेशर क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। पहले मैंने वेपर प्रेशर कितना लिया था, इतना, अब की बार वेपर प्रेशर डिक्रीज करेगा। ये कौन है, solution, solution non volatile solution है, तो वेपर प्रेशर कम करेगा। अब हम क्या कर रहे हैं, सॉल्यूशन का टेम्परेचर कम करते जा रहे हैं। सो उसका वेपर प्रेशर कम होता रहेगा, वेपर प्रेशर कम होता रहेगा, कम होता रहेगा, कम होता रहेगा। अब एक बात समझो, इससे पहले क्या था, ये लिक्विड, सॉल्यूशन का लिक्विड सॉलिड वाली लाइन से कहां मैच किया, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे मैच किया। ये हमारे पास में आ गया पॉइंट TF, और TF होगा हमारे पास में फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन। अब अगर मैं इस ग्राफ को स्टडी करूं, मैं इस ग्राफ को अंडरस्टैंड करूं, तो मुझे यहां पे समझ में आ रहा है कि sir T naught F greater है TF से, मतलब freezing point of solvent is more Compare to freezing point of solution. So जैसे ही हम नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करते हैं, फ्री वेपर प्रेशर कम हो जाता है, इस वजह से फ्रीजिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। बहुत आसान सा पार्ट है, बहुत प्यार से मैंने आपको समझा दिया। ये मेरे पास में आ गया TF, okay. और यहां पे जो गैप आएगा, ये जो गैप है ना, इसको हम बोलेंगे डेल्टा TF। ये क्या आएगा? Delta TF। Delta TF, delta TF है depression in freezing point is equal to हमारे पास में आएगा freezing point of solution minus freezing point of solvent. Delta TF is equal to आ गया TF minus T naught F। बहुत सिंपल सा पॉइंट, बहुत सिंपल सा पॉइंट कि सर अगर सॉल्यूट के पार्टिकल हमारे बढ़ेंगे, अगर सॉल्यूट के पार्टिकल इंक्रीज करेंगे तो vapour pressure of solution decrease करेगा। Vapour pressure of solution decrease करेगा तो सर हमारा फ्रीजिंग पॉइंट भी डिक्रीज करेगा। इस तरीके से आपको सीक्वेंस बनाते हुए इसको पढ़ना है। ओके, चलो गबरू जी बहुत बढ़िया, शाबाश। जितेश चौधरी आए हैं, नमस्ते कह रहे हैं, है ना, हमारा आशीर्वाद है आपको, और अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को मेरे साथ स्टडी करिए। अब मैं आपको ग्राफ से समझा चुका हूं, अगर आप चाहें तो एक मिनट के अंदर इसको नोट भी कर सकते हैं। मैं पूरी उम्मीद करूंगा कि बच्चे पेन पेपर मेरे साथ लेके बैठे होंगे और मेरे साथ साथ चीजों को लिख रहे होंगे। ठीक है, सो ये बहुत काम की चीज है यार, आपका सिलेबस बहुत प्यार से कवर कर रहे हैं, है ना। अफसार खान हेलो, कैसे हैं? तो उम्मीद है समझ में आ गया है। अब इसके बाद बात करेंगे डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट की कि sir depression freezing point depend किस पे करेगा? सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन पे। अब यार कॉन्सेंट्रेशन को हम अलग अलग तरीके से लेते हैं, molarity, molality, mole fraction. So हम कहेंगे delta TF depression in freezing point, है ना। डेल्टा TF क्या है? Depression in freezing point is directly proportional to M, molality of solution. ये हमारे पास में क्या है? मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन की मोलैलिटी है। सो जितनी ज्यादा मोलैलिटी उतना ज्यादा डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। और डेल्टा TF मैं बता चुका हूं, difference between the freezing point of pure solvent minus freezing point of हमारे पास में आता है सॉल्यूशन। तो इसको लिख लो। अब देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को हटाना है सर, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कॉन्सेप्ट को अगर हम हटा देंगे तो क्या होगा? अब यहां पे हमारे पास क्या आएगा? एक कांस्टेंट आएगा और कुछ कांस्टेंट का नाम है KF। तो हमारे पास फॉर्मूला बन गया है delta TF depression in freezing point is equal to KF into M। KF क्या है सर? कांस्टेंट है। M क्या है? मोलैलिटी है। अब इस KF constant को कुछ नाम दिया गया है, इसका नाम है हमारे पास में क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। बस नाम है, जैसे आपका नाम है, है ना, जैसे अनुराधा जी का नाम है, सुष्मिता का कोई नाम है, मेरा विवेक नाम है, ऐसे ही हमने इस कांस्टेंट का नामकरण किया और नामकरण करके हमने इसको बताया क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ओके, और दूसरा नाम क्या था? मोलल, है ना, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट। ठीक है, पूछ लेता है कि KF क्या होता है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट।
अच्छा, अब जरा हमें निकालनी है सर एक बार इसकी यहां पे KF की यूनिट। चलो KF की यूनिट निकाल लेते हैं। KF is equal to हमारे पास किसके बराबर आएगा, डेल्टा TF और M molality. Delta TF क्या है भाई, टेम्परेचर है। टेम्परेचर यूनिट किसमें होती है, डिग्री सेल्सियस में होती है या केल्विन में होगी, डिग्री सेल्सियस में होगी या केल्विन में होगी। और मोलैलिटी क्या होता है, मोलैलिटी आपने पढ़ा है, मोलैलिटी, मोलैलिटी होता है moles of solute dissolve in per kg of solvent. So हमारे पास में यहां पे आ जाएगी मोलैलिटी की यूनिट मोल, है ना, पर केजी, ठीक है, मोल पर केजी। तो हमारे पास में KF की फाइनल यूनिट क्या आ जाएगी, या तो डिग्री सेल्सियस आ जाएगा हमारे पास में। वैसे परफेक्ट जो यूनिट आती है हमारे पास में, यहां पे हम केल्विन लेके चलेंगे तो आ जाएगा हमारे पास में केल्विन किलोग्राम पर मोल, हमारे पास में KF की यूनिट आ गई। और KF की वैल्यू किसके बराबर होती है, हमसे पूछेगा सर KF की वैल्यू किसके बराबर है, when है ना KF, okay, तो हम ये लिखेंगे when molality of the solution is equal to 1। जब सॉल्यूशन की मोलैलिटी 1 के बराबर होगी तो जो KF है वो डेल्टा TF के बराबर आएगा। Okay, so when the molality of solution is equal to 1, so KF is equal to delta TF, depression in freezing point. अब अलग अलग तरीके से KF को निकाला जा सकता है। KF को अलग अलग तरीके से कैसे निकाला जा सकता है कि हमारे पास एक मेथड होता है KF को फाइंड आउट करने का। वो क्या होता है कि भाई KF is equal to, formula note करिए, मैं फिर बताऊंगा क्या होता है formula. KF is equal to R into T naught, T naught F। T R क्या है हमारे पास में, है ना, R क्या है हमारे पास में, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू होगी 8.314 joule per mole per kelvin. T naught F square, T naught F है freezing point of pure solvent into M, M हमारे पास में यहां पे आ जाएगा molar mass of solvent, molar mass of solvent 1000 constant है, डेल्टा HFUS है enthalpy, molar enthalpy of fusion. ये फॉर्मूला आपको याद करना है सिर्फ, ठीक है। अब इसमें ऐसा कुछ समझने का नहीं है, ये याद करना है। ये फॉर्मूला हमें ये बताता है कि जो हमारे पास में KF की वैल्यू है, ये फॉर्मूला में क्या बताएगा, जल्दी से फॉर्मूला नोट कर लो, जल्दी से फॉर्मूला नोट कर लो। ये फॉर्मूला हमें ये बता रहा है कि जो KF की जो यूनिट है वो किस पे डिपेंड करेगी, KF की जो यूनिट है वो डिपेंड करेगी नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे। वो किस पे डिपेंड करेगी, नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगी, वो सॉल्यूट पे डिपेंड नहीं करती। यहां पे लिखा भी हुआ है कि जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनमें से पहला बता दिया, KF only depend upon nature of the solvent not the solute. दूसरा हमने यहां पे क्या आ रहा है, मैंने बताया था आपको, जितना वेपर प्रेशर कम होगा है ना, फ्रीजिंग पॉइंट भी उतना ही कम हो जाएगा। सो जितना ज्यादा डिफरेंस आएगा वेपर प्रेशर में उतना ही ज्यादा डिफरेंस आएगा फ्रीजिंग पॉइंट में, इसलिए delta TF is directly proportional to delta P.
Delta TF is directly proportional to delta P, and at freezing point और below it only solvent molecules will freeze, not solute molecule. यह भी बहुत ध्यान रखने की बात है कि जब फ्रीजिंग पॉइंट के बिलो टेम्परेचर कर लोगे तो जो सॉल्वेंट है उसके मॉलिक्यूल एक साथ एग्रीगेट करना स्टार्ट करेंगे, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल फ्रीज आउट करेंगे, सॉल्यूट के मॉलिक्यूल तो वैसे ही सॉलिड डिसॉल्व इन लिक्विड था तो वो आपस में एग्रीगेट नहीं करते, सेपरेट होना स्टार्ट हो जाता है। चलिए, सो यहां तक हमने बात पढ़ी, यहां तक हमने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर किया। अब कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे बात कर लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो quick revision, delta TF is directly proportional to molality, delta TF is equal to KF into M mole, KF है हमारे पास में cryoscopic constant, delta TF is equal to KF into, अब मोलैलिटी को क्या होता है, moles of solute dissolve in per litre और per kg of solvent. So molality को लिखा जा सकता है W2 by M2। W2 है given mass of solute, M2 है molar mass of solute into 1000 divide by W1। ठीक, सो हम इसको यूज करते हैं M2 को फाइंड आउट करने के लिए, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को फाइंड आउट करने के लिए इसको यूज किया जाता है, KF divide by delta TF, और ये आ जाएगा मेरे पास में W2 into 1000 divide by W1। सो ये फाइनल फॉर्मूला है, जल्दी से बताइएगा। मोहिनी प्रेजेंटली, हाँ ठीक है, प्रेजेंट लगाने आए थे, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत बढ़िया प्रियांशी राठौर। चलो अब बच्चों मुझे यहां तक बताइए, सबको समझ में आ गया? अगले क्वेश्चन के लिए सब लोग तैयार हैं? न्यूमेरिकल के लिए सब तैयार हैं? एक बार सब थम्स अप कर दो और जल्दी से सेशन को लाइक करो अगर समझ में आया है तो। मुझे तो बस इसी समझ में आता है कि आप लोगों को ये सेशन अच्छे लग रहे हैं, पॉइंट समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, है ना, मुझे बताइएगा। सब स्टूडेंट एक बार बताओ अगर समझ में आया है तो, प्यार से यस कह के मुझे बताइए कि sir depression in freezing point clear है। अगर नहीं क्लियर है तो मैं दोबारा से जल्दी से क्लियर कर दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती। Freezing point any pure liquid fix होता है क्या? गेमिंग हिमांशु जी, अगर आपका एक्सटर्नल, जैसे मैं कहता हूं अगर आपने 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे फ्रीजिंग पॉइंट निकाला तो वो फिक्स आएगा, जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल फ्रीजिंग पॉइंट। आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को एक्सटर्नल प्रेशर चेंज कर देंगे तो फ्रीजिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा, आप एक्सटर्नल प्रेशर चेंज कर देंगे तो बॉइलिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा। सो अगर आप 1 ATM pressure पे फ्रीजिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट निकाल रहे हैं तो वो सॉल्वेंट का फिक्स होता है। अनिकेत बिल्कुल, चलो बहुत बढ़िया। अब मैं इसका यूज बताता हूं आपको, पता है इसका बहुत सारी जगह यूज आता है, इसका यूज आता है, इसका यूज क्या है बताता हूं, इसका यूज क्या होता है। आपने देखा होगा कि जैसे यही जो बर्फीले है ना ऐसे एरिया होते हैं जहां पे जो हमारे पास में बर्फ जम जाती है रास्तों के अंदर, ठीक, आइस स्टॉर्म्स आ जाते हैं कहीं कहीं। सो वहां पे क्या किया जाता है, रास्तों से आइस को हटाने के लिए, बर्फ को हटाने के लिए वो क्या करते हैं, ऊपर से सॉल्ट डाल देते हैं। उस पर्टिकुलर रास्ते पे क्या डाल देते हैं, सॉल्ट डाल देते हैं। जैसे भी केदारनाथ यात्रा चालू हो गई है, इंडिया के अंदर बहुत सारी सड़कों पे ऐसा होता है, सॉल्ट डाल देते हैं। क्यों सॉल्ट डाल देते हैं, सोचो, सॉल्ट डालते ही वो पिघलना स्टार्ट कर जाती है। क्योंकि अभी हमारा जो, अगर मैंने कहा कि सर हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर 1 atm है, 1 atm है, और हमारे पास में एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर -2 डिग्री सेल्सियस, और वाटर जम जाता है यार 0 डिग्री सेल्सियस पे। सो मुझे क्या करना है, मुझे इसका फ्रीजिंग पॉइंट ना, मुझे वहां पे फ्रीजिंग पॉइंट को क्या करना है, लेस करना है। मैं चाहता हूं कि फ्रीजिंग पॉइंट पहुंच जाए -5 डिग्री सेल्सियस। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड कर दो। नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट क्या करेगा, फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर देगा। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर है -2 और फ्रीजिंग पॉइंट है -5। जब -5 टेम्परेचर पहुंचा ही नहीं तो क्या होगा, लिक्विड की फॉर्म में रहेगा, सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करेगा, बर्फ पिघलनी चालू हो जाएगी। दूसरा, कार के इंजन में, प्रियांशी क्या कह रही है? हाँ जी प्रियांशी जी बिल्कुल अच्छे से बताइए मुझे क्या कह रहे हो। अनु वर्मा ध्यान सुनो, कहीं कोई दिक्कत है तो मुझे बताना। वहां सॉल्ट डाल देते हैं। दूसरा, कार के इंजन, देखो कार के इंजन में कार को कूल करने के लिए हम लिक्विड को यूज करते हैं। इंजन के साथ में कूलेंट, जिसको बोलते हैं कूलेंट लगा रहता है, हमें पता है कूलेंट लगा रहता है। अब उस कूलेंट में किसको यूज करें? मान लीजिए कि हम भाई कोई बंदा अलास्का के अंदर कार चला रहा है, सो यार वहां तो टेम्परेचर 0 से बहुत कम चला जाता है। अगर हम कूल वाटर को यूज करेंगे एज अ कूलेंट, पानी को यूज करें तो पानी क्या हो जाएगा, जम जाएगा, बिल्कुल फ्रीज हो जाएगा, कार स्टार्ट ही नहीं करेगी, है ना। ठीक है, अभी प्रियांशी बताऊंगा, है ना। कार स्टार्ट, दोबारा सुन कि कार क्यों नहीं स्टार्ट करेगी। मैंने कहा कि आप अपनी कार को किसी ऐसे जगह ले गए जहां पे जो टेम्परेचर है -10 तक जाता है, और कार के इंजन को कूल करने के लिए अगर आप सिर्फ वाटर यूज करें एज अ कूलेंट, तो -10 डिग्री पे वाटर जम जाएगा, आपकी कार कभी भी स्टार्ट नहीं हो पाएगी। साइंटिस्ट परेशान, क्या करें? तो उनको हमने बताया भाई डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का कॉन्सेप्ट यूज करो। सर वो क्या होता है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का कॉन्सेप्ट? कि भाई आप वाटर के अंदर कोई ऐसा सॉल्यूट ऐड कर दो जिससे कि उसका वेपर प्रेशर बहुत कम हो जाए, वेपर प्रेशर कम हो जाए, है ना। वेपर प्रेशर कम होगा तो फ्रीजिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। सो मुझे अगर किसी तरीके से उस पर्टिकुलर लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट मैं -20 डिग्री ले जाऊं, अगर मेरे पास कोई ऐसा लिक्विड है, कोई ऐसा लिक्विड है जिसका फ्रीजिंग पॉइंट -20 डिग्री सेल्सियस है, मैंने वाटर के अंदर ग्लिसरीन डाल दिया, उससे क्या होता है, ग्लिसरीन ऐड करके फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाता है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है। और मेरा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कितना है, -10 डिग्री सेल्सियस है। तो खुद सोचिए जो -20 पे फ्रीज होता है वो -10 पे कौन से अवस्था में, कौन सी फेज में रहेगा, सॉलिड में या लिक्विड में? मेरा आंसर है सर वो लिक्विड में रहेगा। फ्रीजिंग पॉइंट -20 है और अभी मेरे एटमॉस्फेयर का जहां पे मैं हूं उस जगह का टेम्परेचर -10 है। सो इस तरीके से हमने जो अपनी जो डे टू डे की प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व किया है ना, कि हमने इंजन के अंदर हम कूलेंट यूज करते हैं, उस कूलेंट में लिक्विड ऐसा लिया जाता है जिसका फ्रीजिंग पॉइंट काफी कम होता है। अब मुझसे रास्ते वाली बात पूछी थी, मैंने कहा वाटर जो है 0 डिग्री सेल्सियस पे क्या बन गया, आइस में कन्वर्ट हो गया, सॉलिड में कन्वर्ट हो गया। अगर मैं वहां पे सॉल्ट ऐड करता हूं तो वो क्या करेगा, सॉल्ट धीरे धीरे वाटर के साथ में डिसॉल्व होना स्टार्ट करेगा, आइस के साथ में डिसॉल्व होना स्टार्ट करेगा। और आप जानते हो कि अगर वाटर में क्या डाल दिया जाए, नमक डाल दिया जाए, सॉल्ट डाल दिया जाए, तो फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाता है। अब मेरे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कितना है, मान लीजिए 0 डिग्री सेल्सियस, और फ्रीजिंग पॉइंट आइस पे सॉल्ट डालने के बाद में फ्रीजिंग पॉइंट हो गया -5 डिग्री सेल्सियस। तो क्या होगा, अब -5 तो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर नहीं है, वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा और बर्फ पिघलती चली जाएगी। इससे अच्छे से तो मैं समझा नहीं सकता, मतलब समझा तो सकता हूं यार, बट मैं अपने बेस्ट एफर्ट दे रहा हूं आप लोगों को सारे पॉइंट समझाने में, जिससे कि आप अच्छे से अच्छे जो है क्वेश्चन आसानी से कर सके। थियोरेटिकल, कॉन्सेप्चुअल सब बात मैंने बता दी है। अब यहां पे आते हैं क्वेश्चन पे। It's a question time. If molality of the dilute solution is doubled, अगर किसी डाइल्यूट सॉल्यूशन, अगर कोई सॉल्यूशन है उसकी मोलैलिटी को डबल कर दिया जाए तो value of molal depression constant क्या होगा? कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, कंफ्यूज मत करिएगा, अच्छे से बताइएगा। और समझ में आया है तो मुझे एक बार बताते चलो। यस सर क्लियर हो गया। हाँ जी, गेमिंग विष्णु, मैं समझ, gaming with Himanshu sir, ice cream वाला साल्ट क्यों तालता है, पता नहीं बेटा, मैं समझ नहीं पाया इस क्वेश्चन का आंसर, मैं उसको सर्च करके बता दूंगा आपको। अनिकेत डबल हाफ, अनिकेत पहले हाफ कह रहा है। डॉक्टर संजय MBBS 2024, okay बहुत बड़ा नाम है। डॉक्टर संजय साहब, my future doctor, जल्दी बताओ क्या होगा। यस सर। अनु वर्मा कह रही है डी हो जाएगा, डबल हो जाएगा। जीनियस विद आदित्य, गॉट it, कोई बता ही नहीं रहा यार। ठीक सर, क्लियर हो गया। अरे आंसर बताओ यार जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। अगर आप देख रहे हो सेशन को, मुझे तो पता लगता सेशन देख रहा है कौन देख रहा है। हाँ हाँ सही बात है, सी वाटर, क्योंकि जितेश चौधरी सी वाटर का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो बहुत कम होता है। सी वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट बहुत कम होता है और इसलिए वो आसानी से जम नहीं पाता, ठीक है। और वहां पे अमाउंट भी बहुत है। वैसी बात कौन कह रहा है कि नहीं जमता, सी के ऊपर ग्लेशियर्स तो तैरते हैं पर सारा पानी नहीं जमता, फ्रीजिंग पॉइंट कम होता है। ओके सो आंसर मैंने अभी बताया था आपको, मेरे अगर बच्चे मुझे सुन रहे थे तो मैंने अच्छे से आपको आंसर बताया था। क्या आंसर बताया था कि sir KF do not depend on the concentration of the solution, ठीक है। KF की वैल्यू कब आती है? When M is equal to 1, KF is equal to delta TF, KF is constant.
KF is constant, do not depend upon the concentration. Constant होता है, do not depend upon concentration of solution. Concentration of solution depend नहीं करता, सॉल्वेंट की नेचर पे डिपेंड करता है। आंसर आएगा सी। सी बहुत कम कह रहे हैं, तो जो सी नहीं कह रहा कोई भी नहीं कह रहा। वो कॉन्सेप्ट सीख लो कि सर केएफ की वैल्यू डेल्टा टीएफ के बराबर होती है कब, जब हमारे पास में मोलैलिटी 1 होगी, यही हमारे पास में डेल्टा टीएफ की वैल्यू, केएफ की वैल्यू आएगी, इसलिए इसको नाम दिया गया है कांस्टेंट, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। और कॉन्सेंट्रेशन चेंज करने से केएफ चेंज नहीं होता। चलिए अब फ्यूचर में कभी भी इस क्वेश्चन को आप गलत नहीं करेंगे, अब नहीं करेंगे ना। सब लोग सी आंसर दोबारा से लिखिए, सब लोग आंसर लिखिए सी अनचेंज्ड, जिससे कि आपको आगे फ्यूचर तक ये याद रहे, क्योंकि बेटा बहुत सारी गलतियां हम धीरे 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 करते रहते हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप इन गलतियों को कभी ना कर पाए, है ना, कभी इस तरह की गलती आपसे ना हो। चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश, इसी तरह से परफॉर्म करते रहना है। हाँ जी, सबका आंसर आ गया सी, सबने अनचेंज लिख दिया है। मजा आ रहा है मुझे आप लोगों के साथ आजकल बहुत। अब जरा एक और आसान क्वेश्चन मैं आपके सामने, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, सिर्फ ये क्वेश्चन मैंने इसलिए दिया है कि आपको फॉर्मूला याद नहीं है, सिर्फ ये क्वेश्चन ये डिसाइड कर रहा है कि आपको फॉर्मूला आता है या नहीं आता है। अक्सर नीट में ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, ये क्वेश्चन नीट के अंदर आया हुआ है। क्वेश्चन पढ़ रहा हूं आपके लिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है मुझसे, the freezing point depression constant KF of benzene is 5.12 kelvin kilogram per mole. मतलब कि मुझे KF दिया हुआ है, क्या 5.12 केल्विन किलोग्राम पर मोल। अगर यूनिट को भी लिखोगे तो आदत हो जाएगी। Freezing point depression for the solution of the molality, sir मुझे यहां पे मोलैलिटी भी गिवन है 0.078 है ना मोलल, ठीक, यहां पे मैं लिख दूंगा मोल पर केजी, यूनिट याद हो जाएगी, ठीक है। अब कह रहा है नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, सॉल्यूट नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट मुझे चाहिए था, अभी तक मैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट के रेस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, ठीक। अब ये कह रहा है मुझे क्या निकालना है, freezing point depression delta TF निकालना है। क्या इससे आसान क्वेश्चन हो सकता है कोई? क्या इससे आसान कोई क्वेश्चन हो सकता है? मुझे तो नहीं लगता इससे आसान कोई क्वेश्चन हो सकता है। Delta TF is equal to KF into M, जिस भी महानुभाव को ये फॉर्मूला आता था उसका क्वेश्चन का आंसर करेक्ट आएगा, जिसको भी ये आंसर आता था। कैलकुलेशन गड़बड़ मत करिएगा, कैलकुलेशन गड़बड़ मत करिएगा। 5.12 इंटू 0.078 की वैल्यू मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आएगी? हाँ क्या आएगी, जल्दी से मल्टीप्लाई करिएगा। 5.12 इंटू 0.078, क्या आ रहा है आंसर?
हाँ जी, अब मेरे हिसाब से तो 0.4 आना चाहिए। देखो मैं कैसे, अब मुझे अगर कैलकुलेशन फास्ट करनी हो, है ना, मुझे अगर कैलकुलेशन फास्ट करनी हो, सर ये रहा 5.12 इंटू सर ये क्या है 0.078। अब अप्रोक्सीमेट ले लेता हूं, क्या मैं 0.078 को 0.08 ले सकता हूं? बिल्कुल ले सकते हो सर, ठीक है। और 8 5 40 होता है सर, 8 5 40 होता है। डेसिमल लगाने के बाद में मेरे पास में यहाँ पे डेसिमल को मैं दो प्लेस पे प्लेस कर दूंगा, 0.4 अप्रोक्सीमेटली 0.4 आ जाएगा। बी मेरा आंसर है, जो बी कह रहा है +4, पता नहीं आप ए क्यों कह रहे थे, क्या इस क्वेश्चन की कैलकुलेशन को भी मैं तो आपको बता रहा हूं कि यार स्मार्ट कैलकुलेशन कैसे करते हैं। 0.078 को मैंने 0.08 लिया क्योंकि मुझे हर एक वैल्यू में डिफरेंस दिखाई दे रहा है, 0.2, 0.4, 0.8, 0.6। सर प्रॉब्लम तब होती जब एक ऑप्शन होता 0.38, एक ऑप्शन होता 0.4, एक ऑप्शन होता 0.42, तब तो मैं कहता कि यार गड़बड़ है, मैं कैसे करूं ऐसी डिफिकल्ट। सो ये कैलकुलेशन देखने में डिफिकल्ट होती है, करने में आसान होती है, आपका ब्रेन थोड़ा सा एक्टिव रहना चाहिए। चलो बहुत सारे बच्चों ने ये बोला था बिल्कुल चीटिंग नहीं होनी चाहिए, है ना, नो चीटिंग। बहुत सारे बच्चों ने ए बोला था और बहुत सारे बच्चों ने ए बोला था तो -1। किसी ने पता नहीं क्यों कैलकुलेशन कर रहे थे, कोई बात नहीं, यही तो प्रैक्टिस करानी है, हमारे पास पूरा एक साल है ऐसी प्रैक्टिस करने के लिए। गलतियों को सुधारने के लिए टाइम है, बस अपनी गलतियों को अभी देखना है, और जो अपनी गलतियां सुधारेगा, है ना, वो ही सितारे की तरह चमकेगा। धूल सब पे लगी हुई है, हम सबके दिमागों पे धूल लगी हुई है, उसको धीरे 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 साफ करना है, है ना। जैसे मान लीजिए आईने पे बहुत सारी धूल आ जाए तो ऐसा लगता है कि सर वो आईना ही नहीं है, वो एक मिरर ही नहीं है, ठीक। बट अल्टीमेटली धूल तो साफ करके देखो कि कितना सुनहरा चेहरा दिखाई देगा आपका। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस से सब आसान हो जाएगा। हौसला रखिए, उम्मीद रखिए। चलिए अब जरा एक सॉल्व्ड क्वेश्चन भी करते हैं, क्योंकि हमें सॉल्व्ड क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस भी होनी चाहिए, सॉल्व्ड क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस भी होनी चाहिए। हाँ नहीं, जीनियस विद आदित्य, मैं अब ये देखूंगा आदित्य कितनी जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? Calculate the mass of ascorbic acid, formula दिया हुआ है C6H8O6। देखूंगा सबसे पहले मोलर मास कौन बताता है इसका, कौन आपको हिंट में मोलर मास देगा, चैट में इसका मोलर मास सबसे पहले कौन सॉल्व करके लिखेगा। To be dissolved in 75 gram of acetic acid, मतलब जो ये हमारे पास एस्कॉर्बिक एसिड है, विटामिन सी है, सॉल्यूट है, और एसिटिक एसिड मेरे पास में क्या है, सॉल्वेंट है। इसका lower its melting point 1.5, so हमारे पास में मेल्टिंग पॉइंट को 1.5 डिग्री क्या किया गया, लोअर किया गया। एक तरीके से मेल्टिंग पॉइंट लोअर हो रहा है तो इसका मतलब फ्रीजिंग पॉइंट भी लोअर हो रहा है, दोनों बातें एक ही हैं। ओके, सो यहां पे हमारे पास में डेल्टा TF given है 1.5, KF given है 3.9 केल्विन किलोग्राम पर मोल।
और क्या गिवन है मेरे पास में? W1 mass of solvent कितना है? 75 ग्राम। W2 मुझे निकालना है, M2 मैं यहां से निकाल सकता हूं। तो एस्कॉर्बिक एसिड का मास कितना है? करणचंद यादव 196 कह रहे हैं, सॉल्व करें क्या? C6H8O6 12 into 6 plus 8 plus 16 into 6 72 plus 8 और ये आ जाएगा 6 आ जाएगा और 10 और ये आ जाएगा मेरे पास में 176। कितना आ जाएगा? 176। तो मोलर मास आपके पास आ गया, बचा क्या? अब तो कुछ भी नहीं बचा यार, अब तो बहुत आसान हो गया है sir. Delta TF is equal to KF W2 by M2 into 1000 divide by W1। अब मुझे यहां पे क्या निकालना है, ये आ गया W1, value put करेंगे। डेल्टा TF की वैल्यू कितनी है 1.5, KF की वैल्यू कितनी है 3.9, W2 की वैल्यू ग्राम में कितनी है हमारे पास में सर फाइंड आउट करना है, M2 कितना है 176 1000, W1 की वैल्यू कितनी है यहां पे हमारे पास में 75। अब आपका काम है W2 को फाइंड आउट करना। ऋषु त्रिपाठी, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया, शाबाश, करेक्ट आंसर आ रहा है आपका W2, W2 सही आ रहा है। हाँ जी, परीक्षित जी आए हैं, परीक्षित जी हमारे साथ हैं, क्वेश्चन बच्चे मेरे सॉल्व कर रहे हैं, टाइम लगेगा, टाइम लीजिए, मेरा काम है आपको टाइम देना। सो इस तरह के सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैं आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं अपने इन सेशन के अंदर, तो हमारी बोर्ड की प्रिपरेशन भी होती जा रही है। सो पहला हर्डल हमने पार किया, मोलर मास निकाल लिया। सेकंड हर्डल हमारे पास में आया, सर हमें फॉर्मूला आता है, अभी आपने सिखाया हमें फॉर्मूला, जो सेशन को शुरू से देख रहे होंगे उन्हें 100% फॉर्मूला आता है। अब जो जो कंडीशन गिवन थी वो हमने पुट कर दी, क्या फाइंड आउट करना था हमने निकाल दिया। अब हमारे पास क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा 5.08 ग्राम। अरे बच्चों आंसर आदत डालो सही यूनिट लिखने की। सो पता है अगर आपने स्कूल में W2 के सामने लिख दिया 5, सो टीचर पता है क्या कर देगा, मैं हूंगा अगर टीचर तो मैं यहां पे दूंगा 0 मार्क्स। अगर आपने लिख दिया 5.08 तब भी मैं दूंगा आपको 0 मार्क्स। अगर किसी बच्चे ने लिख दिया W is equal to 5 gram तब मैं भी दूंगा 100% मार्क्स, चाहे आंसर 5.08 है। अप्रोक्सीमेट करके भी अगर आपने यहां पे 5 ग्राम लिख दिया, जी अब सिंबल है, पहले GM use होता था अब जी यूज होता है, सो मैं 100% मार्क्स दूंगा। हाँ जी सुष्मिता चौधरी बताओ। सो इसलिए आपको यह ध्यान रखना है कि आपको अपने क्वेश्चन का आंसर कैसे सही करना है, ठीक। तो सारी चीजें हमें से सीखनी है, सारी चीजें इस लेक्चर के अंदर आपको सीखनी है। सो डिप्रेशन हमारे पास में क्या खत्म हो गया, depression freezing point. Next topic पे जाते हैं, सेकंड पॉइंट बचा हुआ है, चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हो जाएंगी। और आज ही बता देता हूं, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे Van't Hoff factor. Next lecture में पढ़ेंगे एबनॉर्मल colligative property. जब इलेक्ट्रोलाइट को ऐड किया जाता है तो सर न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व होते हैं। नीट के लिए, नीट के रेस्पेक्ट में नेक्स्ट जो लेक्चर आने वाला है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, आज ही याद रखिएगा। अब जरा ऑस्मोटिक प्रेशर की बात कर लेते हैं। बायो वाले स्टूडेंट्स के लिए फेवरेट टॉपिक है क्योंकि बायो के अंदर ऑस्मोसिस आता है। It's a biological phenomena. बहुत सारे लिविंग बीइंग के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर ऑस्मोसिस लगातार चलता रहता है। बॉडी अपने आप को प्रोटेक्ट करती है ऑस्मोसिस करने से। अमीबा अपनी जो शेप है उसको मेंटेन करता है ऑस्मोसिस से। जो सेल है अपनी शेप को मेंटेन करती है ऑस्मोसिस से। सो ऑस्मोसिस एक फिनोमिना है। क्या होता है ऑस्मोसिस के अंदर? सर ऑस्मोसिस में हमारे पास में होती है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। हमारे पास एक मेम्ब्रेन, इसको बोलते हैं SPM, semi permeable membrane. इस मेम्ब्रेन की एक खासियत है कि जो सॉल्वेंट होगा ना वो अंदर बाहर चला जाएगा। अगर मेरे बात का यहां पे अगर सॉल्वेंट है तो सॉल्वेंट इससे पास करेगा और जो सॉल्यूट होगा वो पास नहीं करेगा। सो सॉल्वेंट का स्पॉन्टेनियस फ्लो होता है, सॉल्वेंट आसानी से जो है पास कर जाता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को। अब कहां पे उसकी पर्टिकुलर डायरेक्शन क्या है, है ना, उसकी पर्टिकुलर डायरेक्शन क्या है? उसकी डायरेक्शन सर होती है from the low concentration of solute to high concentration of solute. ठीक है, हाई कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन तो सॉल्यूशन की सॉल्यूट से ही बताई जाती है। सो लो कॉन्सेंट्रेशन से कहां पास करेगा? पास करेगा, कौन पास करेगा? सॉल्वेंट पास करेगा। कहां से कहां पास करेगा? लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन की तरफ। और ये कॉन्सेंट्रेशन किसकी बताई जा रही है? सॉल्यूट की, मतलब कि सॉल्यूशन की। या पास करेगा solvent to solution, pure solvent से सॉल्यूशन की तरफ पास करेगा through the semi permeable membrane. ये तो मेरे समझाने का तरीका था। अगर आपके एग्जाम में डेफिनेशन आ गई लिखने के लिए फिर क्या करेंगे? तो यार जो यहां लिखा है उसको लिख देंगे, the spontaneous flow of solvent particles from solvent side to solution side. Okay, solute move नहीं कर रहा, सिर्फ सॉल्वेंट मूव करेगा सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ, और from solution of lower concentration side to solution of higher concentration side through semi permeable membrane. So मुझे समझ में आ गया, तो ये याद रखो। तो अब हमें एक बार फिर से हम इसको क्या करेंगे, याद करेंगे। क्या याद करेंगे? कि सॉल्वेंट का फ्लो होता है, हमेशा याद रखेंगे। पहला सॉल्वेंट, सॉल्यूट फ्लो नहीं करता। कहां कहां? पहला सर सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ, ठीक है, सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ, या second low concentration to high concentration, और ये किसके रेस्पेक्ट में? सॉल्यूट के रेस्पेक्ट में कॉन्सेंट्रेशन बताई जा रही है। किसके रेस्पेक्ट में? हाँ, बस ये हो गया, खत्म बात। तो ये ऑस्मोसिस की डेफिनेशन हो गई। अब यार जब ऑस्मोसिस होती है ना, जब ऑस्मोसिस होती है, ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, तो जब ये सॉल्वेंट का पार्टिकल, ये मैंने क्या कहा, सॉल्वेंट है और सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को पास कर रहा है, तो ये एक प्रेशर जनरेट करता है, है ना। ये क्या करता है? प्रेशर जनरेट करता है, जिसको बोलते हैं हम ऑस्मोटिक प्रेशर। पर इसको बताया नहीं जा सकता, ऑस्मोटिक प्रेशर को डायरेक्ट नहीं देख सकते, इनडायरेक्टली देखते हैं। मैं बताता हूं, मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं कि अगर आपको ऑस्मोटिक प्रेशर को एक इमेजिन करना है तो मान लीजिए कि आपकी, जैसे मैं क्लासरूम में होता था, क्लासरूम में बता रहा हूं, आप किसी कमरे में बैठे हैं और बाहर से कोई एक आदमी बार बार ना आपके गेट को पुश करते हुए अंदर आ रहा है, गेट को धक्का दे रहा है, अंदर आ रहा है, गेट को धक्का दे रहा है, अंदर आ रहा है। अब मैंने पूछा कि यार आप तो साइंस के स्टूडेंट हो, आप ये बताओ कि जब वो आपके गेट को पुश कर रहा है, गेट को धक्का दे रहा है, तो वो कितना प्रेशर जनरेट कर रहा है, ठीक है, कितना प्रेशर जनरेट कर रहा है, तो अप्रोक्सीमेटली बता दो। मैंने बता कम कर रहा है, बहुत ज्यादा कर रहा है, मीडियम कर रहा है। तो आपने क्या कहा कि सर ये हर एक मिनट के अंदर अंदर आता है फिर बाहर चला जाता है, अंदर आता है फिर बाहर चला जाता है। तो अब की बार आपने क्या करा, आप गेट पे जाके खड़े हो गए और गेट को दोनों हाथों से आपने बंद कर लिया, ठीक है, गेट पे खड़े हो गए, गेट को दोनों हाथों से बंद कर दिया। आपको यह पता है कि आपकी जो पावर है दूसरे की पावर से ज्यादा है। अब आपने गेट को बंद करके रखा, सामने वाला आया और फिर से आपके गेट पे धक्का मारा, पुश किया, अंदर आने की कोशिश करी, आपने गेट को खुलने नहीं दिया। क्यों खुलने नहीं दिया? क्योंकि जब वो गेट को खोलने के लिए प्रेशर क्रिएट कर रहा है तो आपने भी ऑपोजिट उतना ही प्रेशर लगाया जितना प्रेशर गेट को खुलने के लिए जरूरी था। सो दोनों तरफ का प्रेशर क्या हो गया? बैलेंस हो गया। इस बैलेंसिंग से ही हम ऑस्मोटिक प्रेशर को फाइंड आउट करते हैं। कैसे? सॉल्वेंट आ रहा है, प्रेशर लगा रहा है, हमने कहा सॉल्वेंट तुझे आने ही नहीं देंगे, नहीं आने देंगे हम। तो हमने क्या किया, उसके ऑपोजिट प्रेशर लगा दिया, इतना प्रेशर लगाया उसके ऑपोजिट कि वो एंट्री ना कर सके। हमने ऑस्मोसिस को ब्लॉक कर दिया, और ऑस्मोसिस को ब्लॉक करने के लिए हमने जितना एक्सटर्नल प्रेशर लगाया उसको हम बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। सो उम्मीद करता हूं कि ऑस्मोटिक प्रेशर आप भूलोगे नहीं कभी भी, है ना। इन छोटी छोटी कहानियों से, इन छोटी छोटी स्टोरियों से आपको ये याद रहेगा। तो जैसे मैंने कह रहा हूं, ये मेरे पास में क्या आया, सॉल्वेंट फ्लो कर रहा है सॉल्यूशन की तरफ, है ना, सॉल्वेंट फ्लो कर रहा है सॉल्यूशन की तरफ। अब मैंने इसको स्टॉप करने के लिए, मैंने कहा ये स्टॉप हो जाए, इसको स्टॉप करने के लिए मैंने बाहर से पी प्रेशर लगाया। कितना प्रेशर लगाया? एक्सटर्नल प्रेशर मैंने क्या लगाया? पी। एक्सटर्नल प्रेशर मैंने क्या लगाया? पी लगाया। और ये क्या हो गया? ऑस्मोसिस हो गई ब्लॉक, ठीक, ऑस्मोसिस क्या हो गई? ब्लॉक हो गई। नेट सॉल्वेंट का मूवमेंट नहीं होना चालू हो गया। सो तो हमने कहा ये जो पी है ये सर ऑस्मोटिक प्रेशर है। ये क्या है? ऑस्मोटिक प्रेशर है।
सो ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जिनके बारे में हम स्टडी कर लेते हैं। क्या कह रहा है? A membrane that allows only solvent particle to move across it, उसको बोलते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। अब हमने डेफिनेशन पढ़ लेते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर की। बिल्कुल मेरे साथ साथ लिखिए, पेन पेपर उठाइए और मेरे साथ साथ लिखिएगा ऑस्मोटिक प्रेशर की definition. The external pressure that must be applied, है ना, कितना एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई होगा on the solution side to just stop the process of osmosis, है ना। आप बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन में लिख सकते हैं कि the external pressure that must be applied on the solution side to just stop the process of osmosis, इसको हम बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर पाई। अब इसको पाई, पी और पाई एक ही बात है, पाई है, इसको हम पी प्रेशर से रिप्रेजेंट करते हैं और हम कहते हैं कि सर ये किस किस फैक्टर पे डिपेंड करेगा, तो ये जिन फैक्टर पे डिपेंड करता है उनके बारे में बताता हूं। जब pi is directly proportional to concentration, concentration क्या होता है? N by V, moles per litre. Concentration पे डिपेंड करेगा, इसको मोलैरिटी भी बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करेगा। Directly proportional to number of moles, inversely proportional to volume of the solvent. ठीक, सेकंड पॉइंट, जो ऑस्मोटिक प्रेशर है पाई, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टेम्परेचर के। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता चला जाएगा। दोनों को क्लब कर देते हैं तो pi is directly proportional to क्या आ गया? Concentration into temperature. और इसको अगर हम हटा दें, कांस्टेंट को हटा दें, यहां पे मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को हटा दें, कांस्टेंट को लगा दें, तो pi is equal to concentration R into T. और यहां पे जो R है ना, जो R है वो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, R की वैल्यू यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, तो हमारे पास फिर से आ जाएगा pi is equal to N by V R T. और N है number of moles of solute, R है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, R की वैल्यू, T है हमारे पास में टेम्परेचर, V है हमारे पास में वॉल्यूम ऑफ the solution, ठीक है। और हमारे पास में बच्चों इसके अलावा अगर हम बात करें कि सर यहां पे N अगर मास मिला हो, हमें मास ऑफ सॉल्यूट गिवन हो, तो पाई is equal to आ जाएगा W2 by M2। W2 क्या है? Given mass of solute divide by M2, molar mass of solute into R into T divide by V। तो ये भी हमारे पास में फॉर्मूला आता है। तो मैं चाहूंगा कि आप इसको एक बार जल्दी से लिख लो। सबसे आसान टॉपिक है ऑस्मोटिक प्रेशर को फाइंड आउट करना। Pi is equal to CRT और pi is equal to N by V into RT और pi is equal to W2 by M2 into RT divide by V। So यहां से हम क्या निकाल सकते हैं? मोलर मास निकाल सकते हैं। हाँ जी, जल्दी से सब लोगों को समझ में आ गया यहां तक? यहां तक समझ में आ गया तो एक बार थम्स अप मुझे करके बताओ और सेशन को लाइक करो। हाँ लिख लिया है, प्रियांशी कह रही है लिख लिया है। और भाई मजा आ रहा है सेशन के अंदर? मुझे भाई बताते तो रहा करो कि सर समझ में आया, समझ में नहीं आया। इतना तो कोई ऑफलाइन क्लास में भी नहीं पूछता है आपसे कि आपको कोई प्रॉब्लम है तो बता सकता है, है ना। फ्री सेवा में इतना मजा आ रहा है यार। चलिए, कोई कहीं जरूरत नहीं पड़ेगी आपको जाने की, इतने बेहतरीन तरीके से आपको गाइड किया जाएगा आपके नीट एग्जाम के लिए और साथ साथ बोर्ड के लिए, स्कूल के लिए भी। चलिए, अनुराधा को समझ में आ गया है, ऋषु है ना, प्रतीक्षित, परीक्षित है sorry, Komal, Sushmita, Shankar, Dheeraj, Priyanshi, no problem sir, great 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 great, बहुत बढ़िया। अब जरा हम बात करते हैं यहां पे, ये सारे पॉइंट्स के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब हम सुनो, P external is equal to pi 1 is equal pi 2। अगर मैं बात करता हूं रिवर्स ऑस्मोसिस की, है ना, अगर हम बात करें रिवर्स ऑस्मोसिस की तो सर रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होती है तो बताता हूं। यहां पे रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होती है जल्दी से। मेरे पास में यहां पे है सॉल्वेंट और मेरे पास में यहां पे है, एक मिनट देख लूं कहीं आगे तो नहीं बताया गया है, ये सब पॉइंट मैं आपको डिस्कस कर चुका हूं। ठीक, रिवर्स ऑस्मोसिस को समझा दिया जाए पहले, फिर बात करते हैं। ठीक, रिवर्स ऑस्मोसिस की यहां पे मैं रिवर्स ऑस्मोसिस समझा रहा हूं। अब ये मेरे पास में सॉल्वेंट है, यहां पे मेरे पास में सॉल्यूशन है और मूवमेंट कुछ इस तरीके से है। ठीक है, यहां पे जो ऑस्मोटिक प्रेशर है, है ना, osmotic pressure is equal to P1 के इक्वल है, ऑस्मोटिक प्रेशर P1 के इक्वल है। ठीक है, अब हमने कहा कि सर यहां पे हमने प्रेशर अप्लाई किया P2, मैं यहां पे अप्लाई कर रहा हूं प्रेशर P2, किस साइड? सॉल्यूशन की साइड मैंने P2 pressure apply किया, P2 pressure और P2 is greater than P1, P2, मैं इस बात समझे, मैंने कहा जब सॉल्वेंट सॉल्यूशन की साइड आ रहा था तो P1 pressure लगा रहा था ऑस्मोसिस के अंदर। ओके, जब सॉल्वेंट सॉल्यूशन की साइड आ रहा था तो P1 pressure लगा रहा था, तो ऑस्मोटिक प्रेशर P1 हो गया। अब मैं सॉल्यूशन की साइड खड़ा हो गया और मैंने P2 pressure लगाया। जब मैंने बताया था ना कोई आपके रूम में आ रहा है और P1 pressure से आ रहा है, आपने इधर से P1 pressure लगाया तो गेट वहीं का वहीं है, ना तो वो अंदर की तरफ खुल रहा हो ना बाहर की तरफ खुल रहा। अब मैंने कहा आपसे कि बेटा आपने ज्यादा फोर्स के साथ में प्रेशर लगाया, बाहर वाला जो गेट खोलने के लिए आ रहा था उसका प्रेशर कम है और अब आपकी तरफ से प्रेशर ज्यादा है, तो गेट किसकी तरफ खुलेगा, आपकी तरफ या जो बाहर से आ रहा है उसकी तरफ? मैंने कहा कि हमने जो प्रेशर लगाया सॉल्यूशन साइड वो P2 है, ठीक, और मैंने मान लिया कि ऑस्मोटिक प्रेशर है 1 atm और P2 मैंने लगाया 2 atm, 2 ATM pressure मैंने अप्लाई किया। सो अब मुझे पूछना है फ्लो ऑफ सॉल्वेंट कहां होगा, फ्लो ऑफ सॉल्वेंट किस डायरेक्शन में होगा। ठीक है, फ्लो ऑफ सॉल्वेंट किस डायरेक्शन में होगा। ठीक, पहला ऑप्शन है sir solvent to solution, second option है सॉल्यूशन टू सॉल्वेंट। बताइए, जो आंसर बता देगा उसको आता है। हाँ जी, जो भी आंसर बता देगा उसको आता है कि सर क्या बता रहे हैं, सर क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं, आपको 100% समझ में आ जाएगा क्या होगा, बताइएगा। हाँ भाई, जब तक आप कमेंट नहीं करोगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे, जब तक आप आंसर नहीं करोगे, क्योंकि आपको पढ़ाने आए हैं, सिखाने आए हैं, सो ये टू वे कम्युनिकेशन है, आपको भी आंसर करना होगा। सर अगर हमने एक्सटर्नल प्रेशर को बढ़ा दिया जो कि ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा है, तो सॉल्वेंट की फ्लो करने की डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी। अब की बार ये होगी डायरेक्शन, है ना, ये होगी मेरे पास डायरेक्शन। क्या करेगा, सॉल्यूशन टू सॉल्वेंट जाएगा। इस प्रोसेस को बोलते हैं reverse osmosis. Solution to solvent जाएगा, सॉल्वेंट टू सॉल्यूशन नहीं जाएगा। सॉल्वेंट का जो मूवमेंट होगा वो सॉल्यूशन की साइड से सॉल्वेंट की साइड में होना स्टार्ट हो जाएगा, and this is known as reverse osmosis. ऐसा कब होता है? सब ऐसा होता है जब हम जबरदस्ती एक्सटर्नल प्रेशर ज्यादा लगाते हैं। जबरदस्ती का मतलब होता है जब हम सोच समझ के एक्सटर्नल प्रेशर को बढ़ा देते हैं। समझ में आ गया होगा। अरे इतने अच्छे समझा रहे हैं तो बिल्कुल समझ में आना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट मैं बता चुका हूं। अब मुझसे कोई पूछे कि सर यहां पे हमें आर की वैल्यू क्या लेनी है, कोई मुझसे पूछे सर आर की वैल्यू क्या लेनी है, अगर आपका पाई एटीएम में आए, पाई को क्या निकालना है, प्रेशर एटीएम में आए, वॉल्यूम आपके पास में लीटर में हो, ठीक है, टेम्परेचर आपके पास में केल्विन में हो, तो आर की वैल्यू आपको लेनी है 0.0821 litre ATM per kelvin per mole, per kelvin per mole. Question कह रहा है कि 0.1 molar solution of glucose and 0.1 molar solution of urea are placed on two sides of semi permeable membrane to equal height, then it will be corrected to say that. ये मान लो ये है आपके पास में एक चैम्बर है, यहां पे SPM है और एक तरफ हमारे पास में 0.1 मोलर ग्लूकोज है, एक साइड में 0.1 मोलर हमारे पास में क्या है, यूरिया है। ठीक, सो अब हमसे पूछ रहा है कि क्या ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए। There will be no net movement across the membrane, membrane के अक्रॉस कोई भी मूवमेंट नहीं होगा। B, glucose will flow towards glucose solution, जो ग्लूकोज है वो ग्लूकोज सॉल्यूशन की तरफ मूव करेगा, कोई भी ऑप्शन बनाया जा सकता है। Urea will flow towards glucose solution, urea glucose solution की तरफ मूव करेगा। या water will flow from urea solution to glucose. हाँ बताइएगा क्या आंसर लगने वाला है आपको, क्या आंसर आपको करेक्ट लग रहा है इसके अंदर, जल्दी से क्या आपको आंसर करेक्ट लग रहा है।
आदित्य जी कितना चैप्टर हो चुका है, हम लास्ट colligative property पे खत्म कर देंगे और नेक्स्ट सेशन के अंदर हम जो है इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे नीट के previous year question, van't Hoff factor, abnormal colligative property के साथ। तो water will flow from urea, नहीं भैया देखो आंसर क्या आएगा, ये भी 0.1 मोलर ग्लूकोज, ग्लूकोज कैसा है? Non electrolyte, non electrolyte. Urea कैसा है? Non electrolyte. Both are non electrolyte, दोनों नॉन इलेक्ट्रोलाइट है। ये भी 0.1 मोलर है, दूसरा भी 0.1 मोलर है, कॉन्सेंट्रेशन is same. अगर सेम कॉन्सेंट्रेशन होगी सो आइसोटोनिक सॉल्यूशन हो जाएगा, isotonic, same concentration on both side, और जिसकी वजह से नेट मूवमेंट सॉल्वेंट का ब्लॉक हो जाएगा। मतलब कि सॉल्वेंट मूव तो कर रहा होगा, जितना ग्लूकोज से यूरिया की तरफ जाएगा उतना यूरिया से ग्लूकोज की तरफ जाएगा, नेट मूवमेंट जीरो हो जाएगा, नेट मूवमेंट जीरो हो जाएगा। Option A is the correct answer, there will be no net movement across the membrane. A is the correct answer. जो भी ए कह रहा है मेरे से +4 ले रहा है, है ना, तथास्तु +4 ले लीजिए, बहुत बढ़िया। जो भी ए कह रहा है हमसे ए, या मेरे समझाने के बाद ए समझ में आ गया, उसको ऑस्मोसिस समझ में आ गया। अब हम कहते हैं ना यार, इसके बेस पे हम देखें तो हमारे पास में जो सॉल्यूशन होते हैं, सॉल्यूशन कौन सा सर? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के अंदर का सॉल्यूशन, वो 3 टाइप का होता है, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक। आइसोटोनिक मतलब देखो आइसो, आइसो माने सेम, मतलब अंदर और बाहर की कॉन्सेंट्रेशन सेम है, आउटसाइड और inside concentration is same. Hypo, hypo माने क्या होता है? लेस। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के अंदर जो कॉन्सेंट्रेशन है वो लेस है बाहर वाले से। सो हाइपोटोनिक में क्या होता है? The concentration inside the semi permeable membrane is less. इसका मतलब लेस जहां पे कॉन्सेंट्रेशन होगी वो सॉल्वेंट को कहेगा दूर जा, है ना, जिसके पास हाई है उसके पास जा। तो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के बाहर की तरफ सॉल्वेंट जाता है। हाइपरटोनिक मतलब क्या हो गया? हाइपर ज्यादा, हाइपर हाइपर मतलब कि हमारे पास में मोर, कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के अंदर क्लोज अगर जिस सॉल्यूशन की हम बात कर रहे हैं वो ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है दूसरे से। सो हाइपरटोनिक के अंदर सॉल्वेंट अंदर की तरफ आता है। सो यहां पे एक एक करके मैं बात कर लेता हूं तीनों की, आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक की, ठीक है। इसके बारे में सबसे पहले आइसोटोनिक के बारे में बात की जाएगी, मैं बता चुका हूं। Isotonic two solution having a same osmotic pressure are considered as isotonic solution. और बेटा आइसोटोनिक सॉल्यूशन में हम ये कहते हैं कि आइसोटोनिक सॉल्यूशन को, ठीक, सेम हमारा जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो क्या होगा? सेम होगा। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा हमारे पास में? सेम होगा। अगर देखो इसमें क्वेश्चन कैसे बताया जाता है, if solvent is same, अगर सॉल्वेंट सेम है, अगर सॉल्वेंट क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं नीट के लिए, क्योंकि जब क्वेश्चन आते हैं ना तो ये छोटे छोटे पॉइंट ही आपको अलग कर देते हैं दूसरों से। अगर सॉल्वेंट सेम है, सॉल्यूट डिफरेंट है और सेम कॉन्सेंट्रेशन है, तो वो क्या होगा? आइसोटोनिक होगा। सॉल्यूट डिफरेंट है और नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, हाँ, और वो क्या है? नॉन इलेक्ट्रोलाइट। सो वो क्या होगा? आइसोटोनिक सॉल्यूशन होगा, आइसोटोनिक सॉल्यूशन होगा। अच्छा एक बात सुनिए, आइसोटोनिक सॉल्यूशन के लिए सिर्फ ऑस्मोटिक प्रेशर बराबर होना चाहिए। आइसोटोनिक सॉल्यूशन के लिए क्या होना चाहिए? The osmotic pressure of the two solution should be same. Solvent अलग हो सकते हैं, यस। सॉल्यूट अलग हो सकता है, यस। इलेक्ट्रोलाइट नॉन इलेक्ट्रोलाइट हो सकते हैं, यस। क्या सेम होगा? क्या सेम होगा? क्या सॉल्वेंट सर अलग अलग हो सकते हैं? एक साइड हम यहां पे अमोनिया, एक साइड वाटर ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हो। ग्लूकोज और हम यहां पे क्या नाम है NaCl ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हो। बट अल्टीमेटली आइसोटोनिक उसको कहा जाता है जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होगा। ये कंडीशन तो एक स्पेसिफिक कंडीशन है कि अगर मेरे पास सॉल्वेंट सेम है, सॉल्यूट डिफरेंट है और सॉल्यूट नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, तो उनकी अगर सेम कॉन्सेंट्रेशन होगी तो वो आइसोटोनिक होगा। ये एक स्पेसिफिक कंडीशन मैंने बताई। देखो टीचर कितनी बार ना बहुत सारी चीजों को लिखता नहीं है मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों ध्यान से सुनिएगा, टीचर कितनी बार बहुत सारी चीजों को लिखता नहीं है, बट वो बोल रहा होता है, समझा रहा होता है। उन पॉइंट को आपको नोट करना जरूरी है, आप उनको नोट करिएगा, ठीक है। Pi 1 is equal to pi 2। अब मैंने ऐसी बताया हाइपोटोनिक सॉल्यूशन और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन के अंदर। सो यार एक बहुत सिंपल सा पॉइंट है कि जहां पे ऑस्मोटिक प्रेशर, देखो जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा होगा, ठीक, जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, वो हाइपरटोनिक। जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होगा वो क्या हो जाएगा, हाइपो। हाइपो मतलब लेस ऑस्मोटिक प्रेशर, हाइपरटोनिक का मतलब more osmotic pressure, that's it. Hypertonic के अंदर अक्सर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होती है और हाइपरटोनिक के अंदर कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है, कम होती है। सॉल्वेंट का फ्लो कहां से होता है, हाइपरटोनिक से हाइपो से हाइपर की तरफ। सॉल्वेंट का फ्लो कहां होता है, सॉल्वेंट का अगर सेम टाइप ऑफ सॉल्वेंट है दोनों कंटेनर के अंदर, सो वो मूव करेगा hypo to hyper, hypo to hyper move करेगा। ओके, सो दोबारा देखेंगे सर, हाइपो लेस मतलब कि लेस ऑस्मोटिक प्रेशर, हाइपर मतलब मोर, मतलब कि more osmotic pressure. Movement of solvent कहां से होगा? लेस टू मोर होगा, इसलिए हाइपो से हाइपर की तरफ होगा। That's it. इतना आसानी से आप सारी चीजों को समझ सकते थे। सो अब जरा हम यहां पे उन पॉइंट पे आ जाते हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। वो है हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो है हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जल्दी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा। Calculate the osmotic pressure in pascal, pascal में कैलकुलेट करना है, exerted by the solution prepared by dissolving 1 gram of polymer of molar mass 185000 185,000 in 450 ml of water at 37 degree Celsius. So मेरे साथ साथ सॉल्व कीजिएगा। सर आइसोटोनिक सर नहीं समझे प्रियांशी, अगर आप दो सॉल्यूशन लेके आए, है ना, दो सॉल्यूशन लेके आए और आपने उनका सेम टेम्परेचर पे experimentally osmotic pressure find out किया और दोनों सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम निकला, तो हम उनको आइसोटोनिक कह देंगे। एक तो ये कंडीशन आती है। दूसरा, मान लीजिए कि आपने एक सॉल्यूशन लिया, एक वाटर है आपके पास में, एक आपके दोस्त ने वाटर के अंदर ग्लूकोज मिक्स किया, उसने भी ग्लूकोज मिक्स किया, आपने क्या किया, वाटर के अंदर यूरिया मिक्स करा, दोनों मिक्स हो गए। So glucose and urea are different solute और दोनों के दोनों नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, मतलब कि वाटर में डिसॉल्व करने के बाद में ब्रेक नहीं करते, ठीक है, ब्रेक नहीं करते। अब आपने भी कॉन्सेंट्रेशन कितनी ली, 1.1 मोल 1 लीटर, 0.1 मोलर, ठीक है। तो आपके दोस्त ने ग्लूकोज की कॉन्सेंट्रेशन कितनी ली, 0.1 मोल इन 1 लीटर, मतलब कि 0.1 मोलर, दोनों की कॉन्सेंट्रेशन सेम है, दोनों का सॉल्वेंट सेम है और सॉल्यूट नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, तो दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम आएगा। बाकी चीजें कैसे होती हैं सर इलेक्ट्रोलाइट के केस में, उसके लिए नेक्स्ट क्लास तक का इंतजार करना होगा। अब जरा मैं क्वेश्चन पे आ जाता हूं। बहुत बढ़िया रितु त्रिपाठी, आपने जल्दी से क्वेश्चन कर दिया है। मुझे निकालना है पाई, फाइंड आउट करो। अब और क्या क्या मुझे गिवन है, 1 ग्राम पॉलीमर है, W2 1 ग्राम हो गया, M2 मेरे पास में 185000 हो गया। ओके, मुझे पाई को मैं पहले ATM में निकालूंगा, फिर पास्कल में कन्वर्ट कर दूंगा, ठीक है। चलो मैं R की वैल्यू रख दूंगा, मैं यहां पे पास्कल में निकालूंगा, पास्कल में निकालूंगा, बता दूंगा मैं आपको कैसे करते हैं। वॉल्यूम मेरे पास में 450 ml है, इसको लीटर में कन्वर्ट कर देते हैं, 0.45, 0.45, ठीक, 0.45 में हम इसको कन्वर्ट कर देंगे। ये आ जाएगा मेरे पास में लीटर, और R की वैल्यू मैं अगर यहां पे रख लूं 8.314 इंटू 10⁻³ ये आ जाएगा मेरे पास में, ये पास्कल के लिए वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। चलो ये वैल्यू मेरे पास में आ गई।
तो ये इस तरह से हम सॉल्व करेंगे। चलो पहले मैं इसको, अगर कहीं बच्चों को प्रॉब्लम आती है तो बताता हूं। पहले हम इसको कन्वर्ट करेंगे एटीएम में, इसको एटीएम में फाइंड आउट करेंगे और हम यहां पे बता देंगे कि सर हमारे पास में 1 एटीएम, ठीक है, 1 एटीएम अप्रोक्सीमेटली 10⁵ पास्कल होता है। मैंने कहीं पहले थोड़ा सा गलती से मैंने बता दिया होगा आपको कि 1 ATM is equal to 8.314 into 10⁻³ कुछ शायद मेरे दिमाग में कुछ और चल रहा था। सो आपको 1 ATM is equal to 10⁵ pascal लेना है अप्रोक्सीमेटली। वैसे 1.1 लेते हैं, 1.1 into 10⁵ pascal. So correct कर देता हूं मैं, कहीं मिस्टेक अगर कहीं हुई है तो 1 ATM is equal to 1.1 into 10⁵ pascal होगा। अब यहां पे आर की वैल्यू 0.0821 ले ली जाए, लीटर एटीएम, ठीक है, per mole, litre ATM per mole per kelvin, ये आ जाएगा per mole per kelvin. So pi is equal to क्या होगा बेटा, W2 by M2 into RT by V। Value put करेंगे आंसर निकाल लेंगे, वैल्यू पुट करेंगे आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। पाई कितना है, पाई की वैल्यू कितनी है यहाँ पे हमारे पास में, calculate the osmotic pressure find out करना है। W2 कितना है 1, M2 कितना है 185000, R की वैल्यू कितनी है, R की वैल्यू हमारे पास में अगर मैं ATM में ले रहा हूं तो आ रहा है 0.0821, और यहाँ पे टेम्परेचर मेरे पास में 37 डिग्री सेल्सियस है, प्लस 273 मतलब 310 केल्विन, सो आ जाएगा 310, और टोटल वॉल्यूम मेरे पास में आ जाएगा 0.45। ये वैल्यू ATM में आएगी, इससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे 10⁵ की, 1.1 इंटू 10⁵ की। सो पहले वैल्यू ATM में आएगी। अब मैं चाहता हूं कि ATM को कन्वर्ट करना पास्कल में, सो 1.1 इंटू 10⁵ की मल्टीप्लाई कर दीजिए और 5 जो पाई की फाइनल वैल्यू आपके पास में आ जाएगी वो अप्रोक्सीमेटली 31 पास्कल आएगी, है ना, 31 पास्कल आएगी। सो याद रखिएगा 1 ATM is equal to 1.1 into 10⁵ pascal होता है। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। सो कहीं दिमाग में मेरे चल रहा था तो मैंने आपको कुछ एक वैल्यू बता दी हो, हो सकता है कि इधर उधर कुछ हो गई हो। हाँ चलिए आदित्य जी बहुत बढ़िया, शाबाश। सो बच्चों बस सेशन को एंड करते हैं। सेशन को एंड करने से पहले मैं जरूर बताना चाहूंगा आपको कि अगर आप चाहते हो कि आपको कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए जहां पे आपको पर्सनलाइज कोचिंग मिले, पर्सनलाइज अटेंशन मिले, सो उसके लिए बेस्ट है आकाश बाईजूस ऐप को एक बार डाउनलोड करिएगा। फ्री ट्रायल है 14 डेज का। आप यहाँ की फीचर्स देखेंगे तो आपको देखेंगे कि यहाँ पे जो इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर है ना, वो आपको बता देगा कि आप कौन से सेगमेंट में वीक हो, आप क्वेश्चन करने में वीक हो या थ्योरी को अंडरस्टैंड करने में वीक हो, किस पर्टिकुलर तरह के क्वेश्चन आपसे कम हो रहे हैं, तो वो वही क्वेश्चंस आपके सामने ज्यादा रिफ्लेक्ट करेगा। एनिमेशन से आप बहुत सारी चीजें अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओगे। सो यहाँ पे बहुत सारे चैप्टर वाइज टेस्ट हैं, यूनिट वाइज टेस्ट हैं, एनिमेशन है, सो ढेर सारे फीचर हैं। डाउनलोड करिए और एक बार यूज करिए, अपना फीडबैक हमसे शेयर करिए। ओके, और नेक्स्ट सेशन के लिए तैयार हो जाइए। बॉटनी का सेशन है 6 o'clock से, तो मैम आई चुकी होंगी।
7 o'clock से। और बस आज का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। तो चारों colligative property मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूं। नेक्स्ट सेशन के अंदर मैं आपसे एबनॉर्मल colligative properties को डिस्कस करूंगा, एबनॉर्मल मोलर मास को डिस्कस करूंगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।